हेलो दोस्तों, RK Mix Entertainment चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको Zero Discrimination Day, जिसे हिंदी में शून्य भेदभाव दिवस बोला जाता है, इसके बारे में पूरी जानकारी दूंगा। यह कब मनाया जाता है, क्यों मनाया जाता है, इसका क्या इतिहास है, इससे जुड़ी सारी छोटी बड़ी जानकारी दोस्तों मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूं। मगर दोस्तों आगे बढ़ने से पहले यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। दोस्तों शून्य भेदभाव दिवस, जिसे इंग्लिश में Zero Discrimination Day बोला जाता है, इसे 1 मार्च को रोजमर्रा की स्थितियों में भेदभाव पहचानने व भेदभाव कहाँ होता है और इसे रोकने के लिए क्या कदम उठाना चाहिए, इसके लिए एक कदम है। भेदभाव अक्सर गलत सूचना व रिवाजों पर आधारित होता है। दोस्तों शून्य भेदभाव दिवस पूरे विश्व में 1 मार्च को मनाया जाता है। दोस्तों शून्य भेदभाव दिवस संयुक्त राष्ट्र और अन्य अंतर्राष्ट्रीय संगठनों द्वारा मनाया जाने वाला दिन है। वह समानता और भेदभाव रहित वातावरण बनाने के लिए मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र ने पहली बार 1 मार्च 2014 को शून्य भेदभाव दिवस मनाया। यह दिसंबर 2013 में विश्व एड्स दिवस पर यूनिएड्स द्वारा अपने शून्य भेदभाव अभियान शुरू करने के बाद देखा गया था। यह एक्वायर्ड इम्यून डेफिशिएंसी सिंड्रोम मतलब एड्स पर संयुक्त राष्ट्र का एक कार्यक्रम है। दोस्तों इसे 2014 में 27 फरवरी को यूनिएड्स के कार्यकारी निदेशक मिशेल सिदिबे द्वारा बीजिंग में लॉन्च किया गया था और यह दिन पहली बार 1 मार्च 2014 को मनाया गया था। दोस्तों एचआईवी को रोकने और इलाज के लिए स्वास्थ्य सेवाओं तक पहुंचना आवश्यक है और फिर भी एचआईवी के साथ रहने वाले 5 लोगों में से लगभग एक ने स्थानीय क्लिनिक या अस्पताल जाने से बचने की सूचना दी क्योंकि उन्हें अपने एचआईवी स्थिति से संबंधित कलंक या भेदभाव की आशंका थी। दोस्तों संयुक्त राष्ट्र जैसे संगठन उम्र, लिंग, जातीयता, त्वचा का रंग, पेशा, विकलांगता की परवाह किए बिना सभी को समान रूप से जीने के अधिकार को मनाने के लिए विभिन्न गतिविधियों के साथ इस दिन को बढ़ावा देते हैं।
दोस्तों, क्या होगा यदि आपको पता चले जिस व्यक्ति से आप खाने का सामान खरीद रहे हैं वह एचआईवी से ग्रसित था, क्या आप उससे सामान खरीदेंगे? क्या आप दोस्त को बीमारी के चलते उससे बातचीत करना बंद कर देंगे? दोस्तों, भेदभाव गलत है, यह सभी के लिए बुरा है, देश के भविष्य के लिए बुरा है। महिलाओं के खिलाफ भेदभाव भारत में उच्च स्तर पर है। किसी भी कारण से किसी के साथ भी कोई भेदभाव नहीं किया जाना चाहिए। भेदभाव रहित और समानता की दुनिया को प्राप्त करने के प्रयास जारी हैं। लोग हर दिन भेदभाव का सामना करते हैं कि वे कौन हैं या वे क्या करते हैं। दोस्तों, भेदभाव खत्म करने के लिए कानून और कार्रवाई की आवश्यकता है। शून्य भेदभाव दिवस निष्पक्ष और न्यायपूर्ण समाज को और देश को आगे बढ़ा सकता है। दोस्तों, ये दिन विशेष रूप से यूनिएड्स जैसी संगठनों द्वारा ध्यान दिया जाता है जो एचआईवी एड्स के साथ रहने वाले लोगों के साथ भेदभाव का मुकाबला करते हैं। एचआईवी एड्स वाले लोग भेदभाव का सामना करते हैं। यह दिवस बड़े पैमाने पर समाज की भूमिका को उजागर करता है। जिस तरह से लोगों को देखा जाता है, यह अधिक निष्पक्ष और न्यायपूर्ण समाज का आह्वान करता है। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में मैंने आपको Zero Discrimination Day, जिसे हिंदी में शून्य भेदभाव दिवस बोला जाता है, इसके बारे में पूरी जानकारी अच्छे से दे दी होगी। दोस्तों, अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने सारे फ्रेंड्स रिलेटिव हर जगह इसे मैक्सिमम से मैक्सिमम शेयर करें ताकि उनको भी ये यूजफुल जानकारी मिल सके। और दोस्तों, कमेंट बॉक्स में आप हमें ये बताएं कि हमें अपने देश की तरक्की, प्रगति, उसे आगे बढ़ाने के लिए ऐसे क्या स्टेप्स लेने चाहिए, चाहे वो समाज की तरफ से हो चाहे वो सरकार की तरफ से, जो हमारे देश में भेदभाव को ख़त्म करे। वो चाहे किसी भी प्रकार का भेदभाव हो, रंग का हो, जाति का हो या किसी भी प्रकार का भेदभाव हो, उसे ख़त्म कर सकते हैं। ऐसे क्या स्टेप्स हमें लेने चाहिए, वो चाहे हमें लेने हो या सरकार को। आप अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं दोस्तों। और दोस्तों, इसी के साथ यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को दबाकर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और न्यू नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको ऐसी ही वीडियोस टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद।